चलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों। आज मैं आपको बताने वाला हूं iphone के कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स बताने वाला हूं, या फिर कह सकते हैं मैं iphone के आपको हिडन फीचर बताने वाला हूं। दोस्तों ये जो मैं हिडन फीचर बताने वाला हूं ये iphone के हर उस मॉडल पे मिल जाएंगे जिसमें iOS fifteen का अपडेट आ चुका है, like iPhone X R, iPhone eleven, iPhone twelve and iPhone thirteen series, सब पे आपको ये नए फीचर या हिडन फीचर मिल जाएंगे जो आगे आपको बताने वाला हूं। तो दोस्तों वीडियो स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ये आप समझ पाएंगे। दोस्तों चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny अरोरा और आपका स्वागत है मेरे चैनल।
दोस्तों
सबसे पहले जो टिप एंड ट्रिक बताने वाला हूँ या फिर बोल सकते हैं जो हिडन फीचर बताने वाला हूँ वो है लाइव फोटोज़ को लेकर। दोस्तों आप जब भी अपने मोबाइल में कोई फोटोज़ लेते होंगे iphone में, तो अगर आपने लाइव फोटो को लाइव फोटोज़ को इनेबल करके रखा हो तो आपकी लाइव फोटोज़ में फोटोज़ क्लिक हो जाती हैं। बट हम चाहते हैं कि जो हमारी लाइव फोटोज़ हैं हम उसको वीडियोज़ में कन्वर्ट करना चाहते हैं, तो आपको यहाँ पर एक नया एक फीचर मिलता है, एक हिडन फीचर होता है जिससे आप कोई सी भी अपनी लाइव फोटो को अपने वीडियो में कन्वर्ट कर सकते हैं। वो कैसे, तो उसके लिए आपको जाना होगा अपने मोबाइल की फ़ोटोज़ में। फ़ोटोज़ में जाने के बाद आपको जाना है यहाँ पर ऑल फोटोज़ में। आपको यहाँ पर ऑल फोटोज़ में जाना, सॉरी इसमें जाने के बाद आपको जाना है यहाँ एल्बम में। एल्बम में जाने के बाद आपको यहाँ नीचे की तरफ आएंगे, आपको एक ऑप्शन मिलता है लाइव फोटोज़ का, आपको दिख रहा होगा। आपको इसमें लाइव फोटोज़ वाले ऑप्शन पे जाना है। यहाँ पर आपकी जितनी भी फोटोज़ होंगी जो कि आपने लाइव फोटो उसमें ली है लाइव फोटोज़ में, सब आपको यहाँ पर मिल जाएगी। आपको करना क्या है, जिसको भी आपको कन्वर्ट करना है आपको उस पर क्लिक करना है। उस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर ये शेयरिंग वाला जो ऑप्शन है आपको उस पर क्लिक करना है। उस पर क्लिक करने के बाद यहाँ ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे तो आपको ऑप्शन मिल जाएगा सेव एज वीडियो, आपको दिख रहा होगा। आपको उस पर क्लिक करेंगे तो वो सेव एज वीडियो हो जाएंगे। आप चाहें तो यहाँ पर लमसम भी कर सकते हैं। अगर आपको बहुत सारी इकट्ठी करना हो तो आपको सबको सेलेक्ट करना है, जितनी वीडियो को आपको करना है, जितनी फोटोज़ को वीडियो में कन्वर्ट करना है उनको सेलेक्ट करना है। यहाँ यहाँ पर क्लिक करना है शेयर पे, यहाँ नीचे जाएंगे तो आपको यहाँ पर सेव एज वीडियो का ऑप्शन मिल जाएगा। आप उस पर क्लिक कर देंगे तो सारी आपकी जो फ़ोटोज़ हैं वो सब वीडियो में कन्वर्ट हो जाएंगी, जो भी लाइव फ़ोटोज़ के हिसाब से। तो सबसे पहला जो फीचर था वो यही है। तो आप यहाँ पर लाइब्रेरी में जाएंगे तो आपको मिल जाएंगे उसी डेट में। तो फर्स्ट फीचर। तो उसके बाद जो सेकंड टिप या सेकंड जो फीचर बताने वाला हूँ वो भी बहुत कमाल का है दोस्तों।
दोस्तों यही
iphone में बहुत सारे लोग कैलकुलेटर यूज़ तो करते हैं बट बहुत कम लोग जानते हैं कि वहाँ पर होता क्या है। जैसे कि मैंने यहाँ पर कैलकुलेटर को ओपन कर लिया है और यहाँ पर मैं कुछ भी टाइप करूँगा, अगर मुझे कोई भी लास्ट लेटर वहाँ पर बैक करना हो या फिर उसको हटाना हो, डिलीट करना हो, तो वहाँ पर कोई डिलीट का ऑप्शन नहीं है। वहाँ पर आपको सिर्फ सी का ऑप्शन है जिसमें आप करेंगे तो फ्रेश पे पूरा पूरा खत्म हो जाएगा। अगर आपको कोई एक डिजिट हटाना हो तो आपको यहाँ पर क्या करना रहेगा, इसका फीचर है, आपको यहाँ ऊपर की तरफ करेंगे right hand left left side swipe करेंगे तो एक एक डिजिट आपका वहाँ पर डिलीट होता जाएगा। तो ये कमाल का फीचर है, बहुत कम लोगों को ये वाला फीचर पता होता है दोस्तों। उम्मीद है कि आपको ये वाला फीचर समझ में आया होगा। सिंपली आपको यहाँ से बैक करना है और यहाँ से वो हट जाएगा। तो सेकंड जो फीचर है वो ये है। उसके बाद दोस्तों जो थर्ड दोस्तों जो थर्ड फीचर बताने वाला हूँ वो है लॉक स्क्रू लेके।
बताने वाला हूँ।
दोस्तों आपने अपने मोबाइल में फेस अनलॉक लगा के रखा होगा, फेस लॉक लगा के रखा होगा, पर जब भी अगर आप यहाँ पर खोलते हैं, अगर कभी आपने मास्क लगा के रखा या फिर कुछ ऐसी कंडीशन है जहाँ आपका फेस वो डिटेक्ट नहीं कर रहा या आपको फेस डिटेक्ट करके नहीं खुलवाना हो, आपको पासवर्ड ही डालना हो, तो बट जैसे ही आप यहाँ करते हैं तो वो टाइम लेता है, ऊपर पूरा फेस रीडिंग करेगा, उसके बाद वो खोलता है, उसमें बहुत टाइम जाता है। अगर आप चाहते हैं कि डायरेक्ट वो आपसे पिन मांगे, जैसे कि मैं यहाँ से हट जा रहा हूँ तो यहाँ से मैं यूँ पर करूँगा तो आप देखेंगे वो पूरा यहाँ पर वो मांगेगा। जैसे कि मैंने यहाँ पर कैमरे पे हाथ रख लिया, वो फेस आईडी आपकी देख सकते हैं, पूरी फेस आईडी मांगेगा। जब तक कि फेस आईडी मांगता रहेगा जब तक वहाँ पर फेस डिटेक्ट ना हो। बट अगर आप चाहते हैं कि वो फेस आईडी की जगह तुरंत ही आपका वहाँ पर पिन मांगने लग जाए तो आपको करना क्या होगा, यहाँ ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे, की तरफ जैसे स्वाइप करेंगे यहाँ पर आपको फेस आईडी का जो ऑप्शन मिलता है आपको उस पर क्लिक करना होगा, तो वो तुरंत ही आपका वहाँ पर नंबर मांगने लग जाएगा, तुरंत ही मांगने लग जाएगा। आप देखेंगे जैसे ही मैं ऊपर करूँगा तो वो तुरंत ही आपका नंबर मांग लेगा, जो कि पहले नहीं करता। आपको सिंपली करना क्या है, लॉक करना है। लॉक करने के बाद जब भी आप उसको अनलॉक करेंगे तो आपको यहाँ ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे, आपको यहाँ पर फेस आईडी लिखेगी। आपको करना क्या है, सिंपली फेस आईडी पे क्लिक कर देंगे तो वो तुरंत ही पिन या जो भी आपने लगा के रखा हो वो मांगने लग जाएगा। तो थर्ड फीचर बताने वाला हूँ वो भी लॉक स्क्रीन को लेके।
जो फोर ये था।
दोस्तों यहाँ पर क्या होता है, हम लॉक स्क्रीन पे तो रहते हैं, बट हमें कोई अर्जेंटली कोई ऐप को खोलना है या फिर कुछ भी करना हो तो आप सिंपली यहाँ से यूँ ड्रैग करके आप उसका यूज़ कर सकते हैं। आप यहाँ पर कुछ सर्च भी करना हो तो आप यहाँ पर सर्च भी कर सकते हैं अपने सफारी में, या कुछ भी आपको आपको कोई ऐप भी सर्च मारना हो तो यहाँ पर कर सकते हैं। बट कंडीशन ये है कि अगर आप वो खुलेगी जब तक ऐप नहीं, जब तक कि आपका मोबाइल का पासवर्ड नहीं डला होगा। बट यहाँ पर क्या होता है, कुछ कंडीशन में आपको कुछ सर्च भी करना हो तो आप यहाँ पर इजीली वो सर्च कर सकते हैं। लाइक डिक्शनरी का भी यूज़ आप यहाँ पर कर सकते हैं। तो बहुत ही शानदार ये फीचर है। आप विदाउट लॉक करें या फिर बोल सकते हैं विदाउट अनलॉक करें, आप अपने मोबाइल को यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। तो ये बहुत ही कमाल का है। आपको लॉक स्क्रीन को लॉक पे क्लिक करना है और नीचे की तरफ स्वाइप करेंगे तो वो ऑटोमेटिक आपको मिल जाएगा और आप यहाँ पर जो भी लिखेंगे वो यूज़ होना चालू हो जाएगा। तो ये वाला फीचर भी बहुत कमाल का है दोस्तों। ये फोर्थ फीचर था। उसके बाद दोस्तों जो फिफ्थ बताने वाला हूँ वो भी बहुत फिफ्थ फीचर ये है कि अगर आपके पास कोई भी कॉल आता है, अगर आप iphone के नए यूज़र हैं तो आपको पता नहीं होगा कि इसको अगर कॉल को अगर आपको रिजेक्ट करना हो तो कैसे करेंगे, क्योंकि यहाँ पर रिजेक्ट का ऑप्शन नहीं रहता।
दोस्तों कमाल का
तो उसके लिए आपको यहाँ पर जो आपका पावर की है आपको यहाँ पर दो बार प्लेस करेंगे तो आपका कॉल वहाँ पर डिस्कनेक्ट हो जाएगा। मैं आपको दोबारा करके बता रहा हूँ आपको करना क्या है। जैसे कि मान लो ये आपके पास कॉल आएगा, कॉल आने के बाद आप देख रहे हैं कॉल आ रहा है, आपको यहाँ पर जो पावर की है आपको उसको उसको डबल बार प्रेस करेंगे और वो कॉल ऑटोमेटिक रिजेक्ट हो जाएगा। तो ये फीचर भी बहुत कमाल का है। यहाँ पर अगर आपको नहीं पता कि कॉल को कैसे रिजेक्ट करना है तो आप ये यूज़ करेंगे तो आपका कॉल वहाँ पर रिजेक्ट हो जाएगा।
वो भी
ये कॉल से रिलेटेड मान लीजिए अगर आपके पास कोई कॉल आता है, आपके पास कोई कॉल आता है, अगर आप उसको होल्ड पे करना चाहते हैं, जैसे कि मैंने ये कॉल को उठाया, कॉल को उठा लिया मैंने, कॉल को अटेंड कर लिया। यहाँ पर अगर आपको इसको होल्ड पे करना हो तो यहाँ पर कोई होल्ड का ऑप्शन नहीं है दिया रहता, आपको तो पता होगा यहाँ पर कोई भी होल्ड का ऑप्शन नहीं है। अगर आपको अपने मोबाइल को होल्ड करना हो तो यहाँ कोई ऑप्शन नहीं है। तो उसके लिए मैं आपको एक ट्रिक बताता हूँ आपको करना क्या होगा। यहाँ पर जो म्यूट वाला ऑप्शन है आपको उसको थोड़ी देर प्रेस करके रखना है। जैसे ही आप उसको प्रेस करके रखेंगे तो आपका मोबाइल वहाँ पर होल्ड पे चला जाएगा और सामने वाले को वहाँ पर वो सुनाई देगा कि आपका मोबाइल होल्ड पे हो गया है। तो ये बहुत ही हिडन फीचर है। अगर वापस अनहोल्ड करेंगे तो अनहोल्ड हो जाएगा, आपको यहाँ पर दबा के रखेंगे तो वो वापस होल्ड पे चला जाएगा। तो बहुत ही कमाल का ये वाला फीचर है दोस्तों।
उम्मीद है कि दोस्तों आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। मैंने आपको कुछ iphone के कुछ हिडन टिप्स या ट्रिक बताए, उसमें से कुछ हो सकता है शायद आपको पता हो और कुछ नहीं पता होंगे। उम्मीद है कि दोस्तों आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको इसमें से कौन सा फीचर नहीं पता था। तो कैसा लगा आपको ये मेरा वीडियो, तो thank you. तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आएगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ like जरूर करें। अगर आपको लगता है उसमें वीडियो कुछ कमी है तो मुझे डिसलाइक भी सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, आप मुझसे डायरेक्टली कमेंट करके पूछ सकते हैं या फिर आप मुझे इंस्टाग्राम पर डी एम करके भी पूछ सकते हैं। और सबसे जरूरी चीज़ दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ मेरे चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा। तो thank you दोस्तों।